हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? तैयारी अच्छी चल रही है, एग्जाम्स बिल्कुल क्लोज हो रहे हैं, तैयारी पे पूरा फोकस रखने का। आ, कल से मैं लाइव आऊँगा जैसा अपन ने डिस्कस किया था, और लाइव आके आपको M C Qs and cases कराने वाला हूँ, सारे कराने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट था, मैंने कहा चलो अपडेट कर देते हैं। आ, कल मैं, कल और आज में हमने थोड़ा स्टूडियो को माइग्रेट किया है और इसलिए मैं भी थोड़ा ट्रैवल कर रहा था, तो डिस्टर्ब था, तो आपसे ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं हो पाई। आ, एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ। कल amendment C A C S C M A coordination bill जो अपना था, रिपोर्ट 45 Standing committee की थी, उस पर बेसिस पे, उसमें इंस्टीट्यूट ने ऑब्वियसली सबको पता है कि क्या उसमें पार्लियामेंट ने स्टेक लिया है, उस बिल को पास किया है। Coordination, discipline, board of discipline, इसके लिए लोग आ रहे हैं। और एक ज़बरदस्त हवा चली कल से कि IIA नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। हर किसी ने कहा IIA का जिक्र कहाँ है। वो पहले वो कह भी रहे थे, फिर कल आके कह दिया कि अब IIA नहीं आ रहा है, ठीक है, और कभी नहीं आ रहा था, ऐसा बोल दिया सबने। मैं फिर बोल रहा हूँ, मैं जिम्मेदारी से बोल रहा हूँ, और इसलिए भी मैंने कहा चलो मैं अपना पॉइंट रख देता हूँ। IIA गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बनाना है। इंस्टीट्यूट के हर बंदे से बात करो जो इंस्टीट्यूट के रेगुलेशंस में हैं, जो काउंसिल के लोग हैं, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के स्टेटमेंट्स देख लो, उनको पता है कि IIA की तैयारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही है, कर रही थी, साल डेढ़ साल से चल रहा था ये मामला, कर रही है, करती रहेगी। एक प्रूफ दे देता हूं। ऑफ कोर्स जो ये बिल था ये IIA का बिल नहीं था। आप तो सब कानून समझने वाले लोग हो, आपको तो सबको पता है। और जो लोग कह रहे थे बड़े जोर जोर से IIA नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, फालतू की डिबेट है, ये सब फालतू बातों पे, रूमर्स पे ध्यान देना छोड़ दो। दो दिन पहले वही कह रहे थे IIA जैसा इंस्टीट्यूट आएगा। को, कोई बात नहीं, मैं अपनी बात पे तब भी जैसे था वैसे आज भी हूँ। ऑब्वियसली अपने को कोई यूट्यूब वीडियो व्यू के लिए नहीं बनाने होते हैं, फैक्ट्स रिसर्च करके बच्चों को बताने के लिए बनाने होते हैं, और गुमराह नहीं करना चाहिए। ना तो मैं गुमराह कर रहा हूँ और ना ही फैक्ट्स आपसे छुपाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको एक स्टेटमेंट ध्यान से सुनना चाहिए। जो बिल था वो bill C A C S C M A का जो कोऑर्डिनेशन का बिल था वो था, वो बिल उस पर Standing committee की रिपोर्ट थी, वो बिल आया पार्लियामेंट में, वो पास हो गया। ये IIA बनाने या बिगाड़ने का बिल था ही नहीं, नंबर वन। तो IIA का जिक्र उस बिल में होने का कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात, Finance Minister ने जब सारे लोगों को जिन्होंने उस डिबेट में हिस्सा लिया था, पार्टिसिपेट किया था, स्पेशली ऑपोजिशन के लोगों को, जब Finance Minister जवाब दे रही थी, उसने साफ साफ शब्दों में कह दिया हम IIA क्या ऐसे और भी बॉडीज लाने की तैयारी कर रहे हैं और हम लेके आएंगे। अब बताओ आप, बिल तो अल्टीमेटली उनके से से भाई गवर्नमेंट मेजोरिटी में है ना, गवर्नमेंट के हिसाब से चीजें होनी है। Institute of Chartered Accountants of India इस बात को अच्छे से जानता है, हम जाने या ना जाने। कुछ चीज़ें एक्सप्रेस्ड होती हैं, कुछ इंप्लाइड होती हैं। इंप्लाइड फॉर्म में ये चीज़ मौजूद है। ये जल्दी से जल्दी गवर्नमेंट चाहती है मैं बनाऊं। हाँ, गवर्नमेंट अब कितना सक्सेसफुल होगी वो अलग बात है, हो सकता है कि बिल्कुल पिट जाए, और मैं भगवान से मनाऊंगा कि आईसीएआई के सा, सामने IIA को एकदम ऐसी मुंह की खानी पड़े, लेकिन उसके पीछे से हमारा रिफॉर्म हो जाए और हमारे बच्चों के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आ जाएं, सीए इंस्टीट्यूट थोड़ा जागे और बेहतर काम कर दे, हमारा कल्याण हो जाए। लेकिन गवर्नमेंट IIA को भूल चुकी है, उसको रिजेक्ट कर चुकी है प्रपोजल को। ऐसा वो एक लाइन में, वो बिल में नहीं है इस, ये मैटर। IIA जैसा इंस्टीट्यूशन या आईसीएआई भी जब एक्ट ऑफ the parliament से बना होगा तो एक स्पेशल बिल आया होगा, पार्लियामेंट ने उसे पास किया होगा, IIA के लिए एक अलग बिल आया, IMIT ऐसे ही बने हैं। और सबसे ज़्यादा अगर आपको किसी चीज़ को ध्यान से सुन के ओपिनियन बिल्ड करना है तो आपको ओपिनियन बिल्ड करने का एक ही सोर्स है, Finance Minister का रिस्पॉन्स टू the debate, जो उसका, अ, विशेष अधिकार था उसी के पास वो राइट्स थे। जो उनका रिस्पॉन्स है that is, that says everything, because Finance Minister या प्राइम मिनिस्टर जो कुछ भी कहता है वो field of finance and governance को लेकर के एक तरह से लॉ ही होता है। आने वाले समय में ऑटोमेटिक उसका रिफ्लेक्शन आपको लॉ में दिखता है। तो मैं, अ, C S C, C S C A में जो अमेंडमेंट बिल था उस पर ज़्यादा कोऑर्डिनेशन का जो बिल था उस पर ज़्यादा फोकस ना होके, वो तो सबके पास है, सबने पढ़ा है, सबने देखा है, सबको आइडिया है। IIA की बात में मैं Finance Minister के स्टेटमेंट को सीरियसली लूंगा और उस पर मैं अपना ओपिनियन बिल्ड करूंगा, और उस ओपिनियन में ये क्लियर है, और जितने भी लोगों से मैं बात करता हूं उनके ओपिनियन में क्लियर है कि IIA को लेकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्लियर है। अब उसकी सक्सेस फेलियर वो तो यार उनके हाथ में है, वो जाने, उनका काम जाने, हम उसको बनवाने के फेवर के लिए हम तो नहीं बैठे, लेकिन हमें ये दिमाग से निकाल देना नहीं, नहीं अब IIA नहीं आएगा, फिर थोड़े दिन के बाद आएगा, अरे यार क्या करें गवर्नमेंट ने तो बना ही दिया, तो फिर बात पूरी नहीं हुई, आएगा। छोटी सी बात, आ, मैंने कहा चलो अपडेट कर दूं मेरा अपना ओपिनियन। मैंने सारे लोगों के स्टेटमेंट्स देखे, गवर्नमेंट के लोग क्या कहते हैं उसको देखा, और सीए इंस्टीट्यूट के जो प्रेसिडेंट और इनके जो स्टेटमेंट्स हैं उनको सबको जज किया, उनको रीड किया, देखा, और उसके बाद मैंने ये कंक्लूजन ड्रॉ किया और ये कंक्लूजन 100% सही है। IIA is under consideration. देखना यह है बिल कब आता है, कब आएगा, अब इसकी गारंटी किसी के पास नहीं है। एक साल बाद आए, दो साल बाद आए, पाँच साल बाद आए, या हो सकता है अगले महीने उसका बिल प्रेजेंट हो रहा हो, जो भी नेक्स्ट सेशन हो पार्लियामेंट का, या हो सकता है गवर्नमेंट तैयार करके बैठी हो इसी बिल में ले आए, इसी, अब ये सेशन शायद अब खत्म ही होने वाला है, बट अभी गॉड नोज क्या होगा। बट ये गवर्नमेंट के डिटर्मिनेशन में दिख रहा है, Finance Minister हो, एक्स फाइना-, एक्स Finance Minister हो, उनका डिबेट था ये, अ, प्राइम मिनिस्टर हो, Standing committee हो, सब इस पे एक मत है। सो ये एक रियलिटी है, हम इसे आंखें बंद कर लेंगे तो शिकारी हमें शिकार नहीं करेगा, ऐसा सोचना भी गलत है। आंखें खुली रखनी है, उससे काउंटर की तैयारी शुरू करनी है। और इंस्टीट्यूट से भी रिक्वेस्ट है कि आप रिलैक्स ना होना भाई, आपको तो सब पता है अंदर की बात, आप तो अपने रिफॉर्म्स चालू रखना। And wish you all the best. Thank you.